A very good morning aspirants. आज हम पढ़ेंगे 24 मार्च 2024 के करंट अफेयर्स। आज की फर्स्ट न्यूज़ है that world tuberculosis day कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो हर साल 24 मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है। क्यों? ताकि लोगों में अवेयरनेस लाई जा सके कि ट्यूबरक्लोसिस के आपके हेल्थ के ऊपर क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, सोशल एंड इकोनॉमिक कॉन्सिक्वेंसेस इसके क्या हो सकते हैं, ठीक है ना। प्लस दूसरी चीज़ ये कि ट्यूबरक्लोसिस ये जो बीमारी है इसको हम ग्लोबल लेवल पे कैसे एंड कर सकते हैं, उसके लिए एफर्ट्स को बढ़ावा देना, ठीक है ना। तो इसलिए ये डे सेलिब्रेट किया जाता है। कब? 24 मार्च को। बात करें तो 1882 में सेम डेट को डॉक्टर रॉबर्ट कॉच ने अनाउंस किया था कि उन्होंने डिस्कवर कर लिया है the bacterium that causes tuberculosis. मतलब जिस बैक्टीरिया की वजह से हम पढ़ते हैं ना बायोलॉजी में कौन सी बैक्टीरियल डिजीज है, कौन सी हमारी वायरस वाली डिजीज है, कौन सी प्रोटोजोअन डिजीज है, राइट। तो ये जो हमारी ट्यूबरक्लोसिस है बैक्टीरियल डिजीज है एंड जिस बैक्टीरिया की वजह से ये होती है उसे डिस्कवर कर लिया था डॉक्टर रॉबर्ट कॉच ने 24 मार्च 1882 को, which open the way towards diagnosing and curing this disease. जब आपको बीमारी का रीजन पता चल गया है तो उसे कैसे क्योर करना है वो थोड़ा ईजी हो जाता है, ठीक है ना। तो एक नया रास्ता इन्होंने एक नया पाथ खोला था बाकी के साइंटिस्ट के लिए कि वो फर्दर आए और इसके लिए वैक्सीन बनाए, ठीक है ना। चलिए, तो इसीलिए अब आपको समझ में आ गया क्यों यही डेट सेलेक्ट की गई है। आगे चल के बात करें इस डे का थीम क्या रहा, yes we can end TB, right. चलिए सेकेंड न्यूज हम देखें तो मार्टियर्स डे, जिसे हम शहीद दिवस भी बोलते हैं, 23 मार्च को ही सेलिब्रेट किया गया है, ठीक है ना। अब देखिए ये जो शहीद दिवस है या ये जो मार्टियर्स डे है ये इंडिया में ऑब्जर्व किया जाता है अलग अलग डेट्स पे, ठीक है ना। 30 जनवरी को शहीद दिवस मनाया जाता है in the memory of Mahatma Gandhi. अच्छा, किसने महात्मा गांधी को असैसिन किया था? हम पढ़ते हैं नथुराम गोडसे, है ना। Why I killed Gandhi, ऐसी बड़ी नॉवेल्स भी आ रखी हैं, बुक्स भी हैं, है ना। तो याद रखना है कि 30 जनवरी को जो शहीद दिवस मनाया जाता है वो मनाया जाता है in the memory of Mahatma Gandhi. लेकिन हम यहाँ पे 30 जनवरी की बात नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ पे बात कर रहे हैं 23 मार्च को जो मार्टियर्स डे सेलिब्रेट किया जाता है उसके बारे में। तो ये डे सेलिब्रेट किया जाता है ताकि हम उनको याद कर सके जिन्होंने हमारे लिए, मतलब हमें इंडिपेंडेंट देखने के लिए, मतलब हमारे देश को, अपने भारत देश को स्वतंत्र करवाने के लिए अपनी जान दे दी। भगत सिंह, शिवराम राजगुरु, सुखदेव थापर। मॉडर्न हिस्ट्री में बहुत अच्छे से मैंने पढ़ाया भी है इनके बारे में, ठीक है ना। चलिए इसी के साथ हमारा फर्स्ट पेज होता है कंप्लीट। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। इसी के साथ आपको बताना चाहूंगी कि आप सब चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, आप सब चाहें तो मुझे TELEGRAM अकाउंट पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। दोनों का ही लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है।
चलिए तो अब सीधे चलते हैं अपने सेकंड पेज की ओर। आज का थर्ड पॉइंट है that Indian ambassador to Russia कौन अपॉइंट किए गए हैं? विनय कुमार। कौन ये एम्बेसडर्स प्रोवाइड करवाए जाते हैं या हाई कमिश्नर्स अपॉइंट किए जाते हैं? तो जो भी IFS foreign services में ऑफिसर्स होते हैं वो इन पोस्ट पे नियुक्त किए जाते हैं। बात करें रशिया की तो रशिया एशियन कॉन्टिनेंट में भी आता है, यूरोपियन कॉन्टिनेंट में भी आता है। कैपिटल है इसकी मॉस्को, जो कि रशिया के वेस्टर्न पार्ट में लोकेटेड है। ठीक है जी, आगे चलिए फोर्थ न्यूज देखें तो ट्रॉपिकल साइक्लोन स्टॉर्म मेगान कहाँ पे आया है? ऑस्ट्रेलिया की जो नॉर्दर्न टेरिटरी है वहां पे आया है, जिसकी वजह से काफी हवाएं चली और तेज बारिश हुई है। कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया में। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है? मेलबोर्न या कैनबरा। इसके लिए मैंने आपको ट्रिक भी बताई थी, चलिए एक बार फिर से डिस्कस कर लेते हैं। हम पढ़ते हैं ना एसी, एयर कंडीशनर चाहिए, गर्मियां बहुत हो जाती है ना, घर में एसी चाहिए, तो A for Australia, C for Canberra, क्योंकि कैनबरा मेलबोर्न कंफ्यूज हो जाते हैं, है ना। तो जो तो काफी टाइम से प्रिपेयर कर रहे हैं उनको तो काफी पकड़ हो जाती है टॉपिक्स की, चीजें बिल्कुल छोटी लगती है उनको, लेकिन जो न्यू है इस रेस में उनको ध्यान रखना है Canberra is the capital of Australia, Australia एक कॉन्टिनेंट है, कैपिटल है, राइट। चलिए आगे चलिए फिफ्थ न्यूज देखें तो सरस्वती सम्मान 2023 के लिए दिया गया किसे? प्रभा वर्मा को, जो कि केरला के साहित्यकार है। इनका पोइट्री वर्क है मलयालम लैंग्वेज में, उसके लिए इन्हें ये सरस्वती सम्मान दिया गया है। जो इनका वर्क है वो है रौद्र सत्विकम, ठीक है ना। अब अगर हम आगे चल के बात करें, देखिए 2024 में ये दिया गया है, 2023 में जो भी आई नोवेल्स या पोइट्री उसके लिए, ठीक है ना, लिटरेचर में ये दिया जाता है साहित्य के लिए। तो बात करें एनुअल अवार्ड है, हर साल दिया जाता है फॉर आउटस्टैंडिंग प्रोज और पोइट्री लिटरेरी वर्क्स, राइट। जो हमारी इंडिया के 22 ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं जो कि शेड्यूल नंबर 8 में हमारे संविधान के लिस्टेड हैं, उन लैंग्वेजेस में अगर आप अच्छा काम कर रहे हो तो आपको ये अवार्ड दिया जा सकता है। किसके द्वारा दिया जाता है? के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाना स्टार्ट हुआ है 1991 में एंड रिकॉग्नाइज्ड एज, ये जो अवार्ड है इसकी पहचान है as in one of the most prestigious and the highest literary award in the country. हमारे देश का सबसे ज्यादा प्रेस्टिजियस एंड हाईएस्ट साहित्य की फील्ड में दिए जाने वाला अवार्ड, ठीक है जी। आगे चलते हैं, अगेन हम एक अवार्ड के बारे में पढ़ेंगे, बट उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो के साथ में नोट्स बनाते चलें। देखिए अगर आप डेली के डेली नोट्स बनाएंगे तो वो आप ही के लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेंगे। आप नेक्स्ट डे पिछले दिन के करंट अफेयर्स रिवाइज कर सकते हैं, नेक्स्ट आप पढ़ सकते हैं। देखिए अगर आप इसको एज ए मैगजीन लेंगे कि हाँ जी मैगजीन आएगी at the end of month हम उसे लेंगे, कोई गलत बात नहीं है, उसमें हर एक पॉइंट कवर होगा, लेकिन वो भी आपके लिए एक सब्जेक्ट बन जाएगा, राइट। तो करंट अफेयर्स को सब्जेक्ट नहीं बनने देना है, ठीक है ना, इसे सब्जेक्ट नहीं बनने दें, इसे एक इंटरेस्टिंग पार्ट रखेंगे नहीं सुबह उठ के करंट अफेयर्स पढ़ने हैं, तो आप खुद से देखेंगे जब आपको इंटरेस्ट क्रिएट होगा ऑटोमेटिकली आपको लगेगा, आप एक महीना 2 महीना daily current affairs पढ़ेंगे कि आपके कमांड करंट अफेयर्स के ऊपर काफी स्ट्रांग हो गई है।
ठीक है ना। चलिए हम सिक्स्थ पॉइंट देखते हैं, Diana legacy award 2024। Yes, lady Diana, princess Diana, इनकी बहुत रील्स इंस्टाग्राम पे और यूट्यूब पे देखने को मिलेंगी अगर आपको भी <laughs> रेफर हुई होंगी तो। वही है ब्रिटेन की, है ना, इनकी डेथ हो गई, इनके Prince Williams and Harry I think, Harry और हेनरी, है ना, दो बेटे हैं इनके, तो इन्हीं के नाम पे ये अवार्ड दिया जाता है, ठीक है ना, वही वाली, किसी और के नाम पे नहीं, उन्हीं के नाम पे अवार्ड दिया जाता है। बात करें 2024 का तो उदय भाटिया एंड मानसी गुप्ता को दिया गया है। उदय भाटिया है founder of Uday electric and Mansi Gupta है founder of house of the mind foundation. ये ना आपको याद करने की जरूरत नहीं है, है ना, बस नाम याद रखना, उदय भाटिया, मानसी गुप्ता। ये जो है यूथ, ऐसे यूथ जो सोशल एक्शन या बोले कि समाज के लिए कुछ अच्छा काम कर रहे हैं, सिंपल भाषा में बोले, है ना, उनको ये अवार्ड दिया जाता है। ये दिया गया, एक अवार्ड सेरेमनी हुई लंदन के साइंस म्यूजियम में वहां पर, ठीक है जी। अब देखिए इसी के साथ हमारा सेकंड पेज भी होता है कंप्लीट। और बताना चाहूंगी कि आप सब चाहें तो GS handwritten notes भी परचेज कर सकते हैं, जिसमें history, polity, geography, economics, current affairs, art and culture, इन सभी सब्जेक्ट्स के नोट्स आपको मिल जाएंगे। नोट्स परचेज करने का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। चलिए तो अब सीधे चलते हैं अपने थर्ड पेज की ओर। आज का सेवेंथ पॉइंट है best organisation spearheading sustainable development award. ये अवार्ड पहले थी तो आप समझ लें कि अर्थ डे डॉट ऑर्गेनाइजेशन, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसके द्वारा ये अवार्ड दिया गया है अर्थ डे की यादगार में, है ना, जिसने अर्थ डे सेलिब्रेट करते हैं। अच्छा, कब अर्थ डे सेलिब्रेट करते हैं, चलिए आपके लिए क्वेश्चन है, कमेंट सेक्शन में बताएं। Water day, earth day, good governance day, कुछ ऐसे डेज होते हैं ना जो बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे अभी हमने वर्ल्ड वाटर डे पढ़ा 22 मार्च को, गुड गवर्नेंस डे 25 दिसंबर को, है ना। कुछ कुछ डेज मैंने आपको कहा है कि 10-15 ऐसे डेज है जो आपको याद रखने हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा अगर मार्च में आपका पेपर है तो पिछले 2-3 महीनों के तो बिल्कुल रट लो डेज, है ना, क्वेश्चन बनने के चांसेस रहते हैं। फिलहाल हम बात कर रहे हैं कि अर्थ डे डॉट ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा अर्थ डे के उपलक्ष्य में best organisation spearheading sustainable development award दिया गया IAA India को। ऑब्वियसली अर्थ के लिए, क्लाइमेट चेंज के लिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए इन्होंने कुछ अच्छा किया, उसी के लिए अवार्ड मिला। तो ये IAA India क्या है? International advertising association India, right. अब सारे छोटे छोटे पॉइंट्स हैं, फटाफट से कवर करेंगे। एट्थ न्यूज हमारी है aviation week laureates award ISRO को दिया गया है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। क्यों दिया गया है? तो इनकी यानी इसरो की जो अचीवमेंट्स रही with the historic Chandrayaan 3 mission, उसके लिए, ठीक है ना। आगे चलिए हम नाइन्थ न्यूज देखें तो CERA week leadership award.
केरा वीक लीडरशिप अवार्ड बोल लो या वैसे प्रोनाउंस कर लो। तो ये अवार्ड डॉक्टर सुल्तान अल जबेर को दिया गया है, जो कि कोप या कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 28 के प्रेसिडेंट रहे। क्यों दिया गया है चलिए वो सब देखते हैं। For building global consensus towards a sustainable energy future, वही चीज sustainable energy, sustainable development, sustainable future है ना, उसके लिए वर्क किया। ये जो है CERA week जो कि S&P global conference at Houston में सेलिब्रेट किया गया, वहां दिया गया। COP क्या है? Conference of parties, United Nations की क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस है, हर साल होती है। इस साल दुबई UAE में हुई, तो वहां के जो प्रेसिडेंट रहे उनको ये अवार्ड दिया गया। आगे अगर हम बात करें 10th news हमारी है Lama Lobsang passed away recently. कौन थे? प्रोमिनेंट बुद्धिस्ट मॉन्क थे लद्दाख के, जिनकी रिसेंटली डेथ हुई है। 11th point अगर हम देखें तो नॉर्थ ईस्ट गेम्स 2024 कहाँ हुई है? नागालैंड में। नॉर्थ ईस्ट है मतलब जो सेवन सिस्टर स्टेट्स हैं, है ना, उस साइड हुई होगी या सिक्किम में हुई होगी, राइट। तो नॉर्थ ईस्ट गेम्स 2024 की नागालैंड में हुई है, थर्ड एडिशन इस साल हो रहा है। इसकी ओपनिंग सेरेमनी हुई regional centre for sporting excellence Sovima में, ठीक है जी। अब देखिए इसी के साथ हमारा ये पेज भी होता है कंप्लीट। मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं आप लोग नोट्स बना रहे हैं या नहीं। और चलिए इसी के साथ अब सीधे चलते हैं अपने फोर्थ और अपने लास्ट पेज की ओर। आज का 12th point है that Laura Kenny ने रिसेंटली अपनी रिटायरमेंट अनाउंस की है साइकिलिंग से। कौन है ये? ब्रिटेन की most successful female Olympic athlete है, ठीक है ना। तो लॉरा केनी साइकिलिंग से रिटायरमेंट ब्रिटेन से है, याद रखना है। 13th news अगर हम देखें तो इंडिया का पहला indoor athletics and aquatic centres. Indoor माने कि एक स्टेडियम है उसके अंदर ही सारे इवेंट्स होंगे, आउटडोर माने स्टेडियम के अंदर नहीं हो सकते, बाहर खुले मैदान में होंगे, ठीक है। एक्वेटिक आप समझते हैं जो पानी से रिलेटेड गेम्स होती हैं, आपकी स्विमिंग हो गई है ना, वो सब कुछ। तो इंडिया का पहला इस तरह का indoor athletics and aquatic centre inaugurate किया गया है उड़ीसा के सीएम के द्वारा, मतलब उड़ीसा में कलिंगा स्टेडियम में जो है फिलहाल ये जो पूरा सेंटर है वो इनॉग्रेट किया गया है। It is capable of holding continental and regional championships. Indoor जो है कॉन्टिनेंट के लेवल पे, मतलब एशिया के लेवल पे, या किसी अगर हम बात करें रीजनल का मतलब है कि मान लीजिए आसियान है ना, आसियान का हो गया, तो ऐसे कुछ चैंपियनशिप्स जो है रीजनल लेवल पे या कॉन्टिनेंटल लेवल पे होल्ड कर सकता है। आगे चलते हैं 14th news देखते हैं ना। ये जो पॉइंट्स हैं 14th and 15th very very important. DHL connectedness index 2024 release किया गया है। DHL connectedness index, connectedness माने कि कनेक्ट हुए हैं किसी से, कुछ ऐसा इंडेक्स है, है ना, नाम से लग रहा है, चलिए देखते हैं। पहली चीज तो DHL plus New York University Stern School of Business, इन दोनों ने मिलकर ये इंडेक्स रिलीज किया है। ये रैंक करता है कंट्रीज को based on their connectedness to the world through the flow of trade, information and people.
व्यापार के थ्रू, नॉलेज के थ्रू, लोगों के थ्रू कैसे कोई कंट्री बाहर की कंट्री से कनेक्टेड है, उसके ऊपर जो है इस इंडेक्स में रैंकिंग दी गई है। तो यहाँ पे टॉप किया सिंगापुर ने, सेकंड रहा नीदरलैंड्स एंड इंडिया का रैंक रहा 62 आउट ऑफ 171 कंट्रीज। अब ये है इस साल का। पिछले साल जो है इंडिया का रैंक था 67। इसका मतलब रैंकिंग काफी ज्यादा इंप्रूव हुई है, 5 पोजीशन से इंप्रूव हुई है, है ना, अच्छा बेहतर हुए, हम आगे की ओर बढ़े। अब यहाँ पे सिंगापुर एंड नीदरलैंड्स दोनों की लोकेशन मैप के ऊपर, दोनों की कैपिटल, दोनों की कॉन्टिनेंट्स, दोनों की नेबरिंग लोकेशंस, नेबरिंग कंट्रीज आपको खुद से देखना है, ठीक है जी। अब देखिए इसी के साथ हम पहुंच गए अपने आज के लास्ट पॉइंट की ओर एंड then हमारा वीडियो हो जाएगा कंप्लीट। लास्ट पॉइंट हमारा है United Nations World Happiness Report 2024 recently publish की गई है। इंडिया का रैंक रहा 126 आउट ऑफ 143 कंट्रीज। ये पब्लिश की जाती है annually on the UN International Day of Happiness. International Day of Happiness कब सेलिब्रेट किया जाता है? अभी 2 दिन पहले ही मैंने पढ़ा है, ठीक है ना। तो उस दिन ये रिपोर्ट रिलीज की जाती है। रैंकिंग रही सेम, पिछले साल भी यही रैंक था, इस साल भी यही रैंक है। टॉप किया फिनलैंड ने, मतलब happiest country for the 7th consecutive year, 7वीं बार लगातार टॉप किया, मतलब दुनिया की सबसे खुश कंट्री है फिनलैंड एंड बॉटम पे है अफगानिस्तान। ये हैप्पीनेस वाला कंसेप्ट कौन लेकर आया था? भूटान लेकर आया था। भूटान जो है जो ग्लोबल लेवल पे उनका हैप्पीनेस इंडेक्स आता है, है ना, तो वो उसको ज्यादा बेटर मानते हैं जीडीपी से। वो जीडीपी को इतना सुपीरियर नहीं मानते देश की इकोनॉमी की ग्रोथ चेक करने के लिए, जबकि वो हैप्पीनेस इंडेक्स को ज्यादा मानते हैं, ठीक है जी। अब देखिए इसी के साथ हमारे आज के करंट अफेयर्स हो गए कंप्लीट। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें सो that मैं जैसे कोई वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। प्लस जो भी आपके फ्रेंड्स हैं जो भी गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनके साथ भी मेरे चैनल का लिंक ज़रूर शेयर करें सो that in handwritten notes का उन्हें भी कुछ फ़ायदा हो सके। तो चलिए फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। So that's it and see you soon.